आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप ही ने देखा कि Dubai में बहुत ज़्यादा बाढ़ आई और ऐसी बाढ़ अब Mumbai में भी आ सकती है। अब एक चीज़ बोली जा रही है कि क्लाउड सीडिंग की वजह से है। क्लाउड सीडिंग की वजह से क्या होगा यार? क्लाउड सीडिंग की वजह से इतनी बारिश नहीं होती है। कानपुर, आईआईटी कानपुर ने भी क्लाउड सीडिंग का टेस्ट कर लिया। भारत में भी आपको आर्टिफिशियल बारिश देखने को मिलेगी। आयोडाइड यूज़ किया जाए, आयोडीन यूज़ किया जाता है तो you know hygroscopic particles वो सब एक जुड़ जाते हैं एक तरीके से और बारिश करवाते हैं, ठीक है। तो भयानक Dubai में भयानक फ्लड आए, मतलब आप ये समझिए कि सऊदी में बारिश हुई, जो डेजर्ट है ना, जो रेगिस्तान, वो हरा भरा हो गया, तो बाढ़ हमको देखने को मिली। अब ये बोला जाता है तो भाई ये तो बनाया गया है, शायद जियो इंजीनियरिंग है, तो हो सकता है क्लाउड सीडिंग की वजह से हो, लेकिन ऐसा नहीं है। It wasn't cloud seeding, ये पूरा का पूरा मतलब आप ये समझिए कि सिल्वर आयोडाइड, ठीक है, इसको स्प्रे किया जाता है और यूएई, अब तो भारत में भी, चाइना, ये सब क्लाउड सीडिंग करवाते हैं ताकि जब बारिश ना हो, क्योंकि सऊदी में गल्फ कंट्रीज में तो सब रेगिस्तान है, वहां पे बारिश होती नहीं है, तो बारिश करवाई जाए, ठीक है। तो कंडेंस करके भाई देखो वाटर क्या होता है, इवेपोरेशन, प्रेसिपिटेशन, कंडेंसेशन, यही है। देखिए नेचर में कुछ वेस्ट नहीं होता, nothing is wasted, everything is zero, everything is balanced, चाहे वो नाइट्रोजन हो, चाहे वो कार्बन हो, चाहे वो वाटर हो। एंड if you will, अगर ऐसा है कि अगर आप बैलेंस बिगाड़ोगे, बैलेंस बिगड़ेगा अगर, तो फिर इंसान मरेगा, ठीक है। और यही हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तो जब ड्रॉपलेट्स जो होती हैं हैवी हो जाती हैं, खैर ये तो आपको पता ही है ना कि, अ, क्या होता है कि जैसे सिल्वर आयोडाइड जब छि-, छिड़का जाता है तो यही जो, जो, जो भी मॉइस्चर होता है, ठीक है, वो क्लाउड से मिलते हैं और उसके बाद क्लाउड आपस में पास आ जाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जब आपको पता है कि मॉइस्चर अच्छा खासा हो जाता है, भैया अब हम नहीं झेल पाएंगे, तो बारिश होती है। That is known as condensation. So what, what happens, evaporation happens कि जब स-, what is evaporation, कि जब भाप बनके पानी हवा में उड़ता है, ठीक है ना, उसके बाद you know they condensate और उसके बाद फिर बरस जाता है, प्रेसिपिटेशन। अब अगर ये प्लेन एरिया में है तो ये रेनफॉल है, अगर पहाड़ों में है तो ये स्नो है। It's these are the forms of precipitation जो कि मैंने ज्योग्राफी में बहुत अच्छे से कवर किया है, ठीक है। तो ये चीज है। तो अब बात ये है कि यहां बोला जा रहा है कि क्लाउड सीडिंग इन्वॉल्व है, बट ऐसा नहीं था, एयरक्राफ्ट से ये होती है। सिल्वर आयोडाइड जो है वो एटमॉस्फेयर में, अ, डाला जाता है और उसके बाद फिर जो केमिकल्स होते हैं वो एकदम जो पार्टिकल्स होते हैं ना उसको मिमिक करते हैं, ठीक है। और एक बार कॉन्डेंसेशन हो जाता है फिर उसके बाद प्रेसिपिटेशन होता है। बेसिकली यहां पे स्टॉर्म सिस्टम जो है वो प्रेवलेंट था। अब मैंने आपको कई बार बताया है, पिछली बार भी जब Dubai में बारिश हुई थी तो मैंने आपको प्रेशर सिस्टम के बारे में बताया था।
अगर आप प्रेशर के बारे में समझ गए तो आसान है। जो हवा है, गर्म हवा है, जहाँ गर्मी है, हवा वहाँ पे जाएगी। क्यों? क्योंकि वो लो प्रेशर एरिया है। It is as simple as that. आप लो प्रेशर एरिया में जाना, higher concentration to lower concentration, that is the rule of the universe. Everything goes like this. Human nature is also like that. You will, you want to go to the जहाँ आपका pressure, you know, you feel low pressure. Simple सी बात है। आप एक ऐसी जॉब नहीं करोगे जहाँ हाई प्रेशर वाली हो, आप चाहोगे लो प्रेशर हो, हाँ इफेक्टिवनेस ज्यादा हो बट प्रेशर लो हो। तो गर्मी क्या होती है? गर्मी में मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं तो प्रेशर कम होता है, ठीक है। तो जहाँ गर्मी होगी हवा वहाँ चली जाएगी। तो पहले तो बैलेंस था, ठीक है, टी सेल, फेरल सेल, पूरी दुनिया एयर सर्कुलेशन पे चल रही है, पूरी दुनिया। और ये एयर सर्कुलेशन किसकी वजह से हो रहा है? समुद्र की वजह से। और समुद्र क्यों मूव कर रहे हैं, करंट्स क्यों है? कोर की वजह से। हमारी धरती लगातार मूव करती जा रही है भाई। आपकी बॉडी है, आपकी बॉडी गर्म क्यों है? क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन है। कोई भी चीज बहेगी तो उसमें एनर्जी निकलेगी, वो गर्म करेगी। और जिस दिन आप, जब, जब बॉडी, जब इंसान की मृत्यु होती है तो ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है, हार्ट जो है ब्लड को सर्कुलेट करना बंद कर देता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी ठंडी पड़ जाती है। सिंपल साइंस है। तो यहाँ पे हो रहा है। तो जो वेदर सिस्टम है, अच्छा खासा मैसिव अमाउंट ऑफ एटमॉस्फेयर था, जिसकी वजह से ये इतना ज्यादा मॉइस्चर जो था, एटमॉस्फेयर कह रहा हूँ, इतना ज्यादा मॉइस्चर जो था वो हजारों किलोमीटर तक फैला हुआ था। बहुत भयानक यूएई में, ओमान में, बहरीन में, कतर में, सऊदी अरबिया में पिछले तीन चार सालों में अच्छी खासी रेनफॉल हुई है। इतनी रेनफॉल आज तक नहीं हुई थी क्योंकि हमारे पास डेटा नहीं है, 1948 तक ही डेटा हमारे पास मौजूद है। तो ऐसा बोला जा रहा है कि आज तक इससे ज्यादा बारिश कभी हुई ही नहीं। अब आप ये समझिए कि गल्फ कंट्रीज में अगर इतनी बारिश हो रही है, अब यही प्रॉब्लम है Mumbai के साथ, सेम प्रॉब्लम। देखिए अरेबियन सी है और उधर भी अरेबियन सी वाज रिस्पॉन्सिबल। भारत के कोस्टल एरियाज में डिप्रेशन होता है, बहुत भयानक बारिश होती है। Mumbai में प्रॉब्लम क्या है? Mumbai में भी यही प्रॉब्लम है, जब बारिश होती है तो Mumbai थमसा जाता है। Mumbai वेस्टर्न घाट्स वहाँ पे शुरू हो रहे हैं, तो बारिश वैसे भी अच्छी खासी हो रही है, ठीक है ना। लेकिन दिक्कत क्या है कि Mumbai डूबने की कगार पे है। 2050 तक Mumbai पे खतरा है कि कहीं ना कहीं वो डूब जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग इसमें जिम्मेदार है और कहीं ना कहीं Mumbai का ड्रेनेज सिस्टम भी जिम्मेदार है। मीठी नदी सूख गई है। दिल्ली में दोस्तों ड्रेनेज लगभग चार पाँच किलोमीटर तक जो ड्रेनेज सिस्टम है प्लास्टिक्स पड़ी हुई हैं, पूरी प्लास्टिक करके चोक कर दिया है, आप समझ सकते हो। तो हमको तैयार रहने की जरूरत है। बड़े-बड़े गड्ढे, उससे एक्सीडेंट होते हैं, जान माल का नुकसान होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान होता है, राइट। ये चीज है। तो इतना इंटेंस डाउनपोर जो आप देखने को मिल रहे हो, तो it can not happen cloud seeding. ये क्लाउड सीडिंग में तेरह गुना ज्यादा है, twelve to thirteen times more है, ठीक है ना। और क्लाउड सीडिंग वैसे भी एक पर्टिकुलर एरिया को अफेक्ट करती है, ठीक है।
तो एक वार्मिंग प्लैनेट है, तो it clearly shows that it was caused by low pressure, combination of low pressure जो मैंने अभी आपको बताया। It was over the region, तो हवा यहीं पे ही जाएगी, एंटी साइक्लोनिक अरेबियन सी पे, और अरेबियन सी में Mumbai भी आता है। तो एंटी साइक्लोन जो है उसने मैसिव अमाउंट ऑफ एटमॉस्फेयर इस एरिया में पुश किया। हवा गर्म हुई तो हवा मतलब जो पूरा गर्म हुआ एरिया, लो प्रेशर क्रिएट हुआ, तो पूरी हवा यहीं आ गई। और उसके बाद जो कॉन्डेंसेशन शुरू हो जाता है और भयानक बारिश जो है वो शुरू होती है, और चार पांच दिन तक बारिश होती रही। अरेबियन सी गर्म होता जा रहा है, समुद्र गर्म होगा तो वो लो प्रेशर एरिया है, हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर में आएगी। लैंड क्या होता है मानसून में, क्या होता है, अभी गर्मी है, सूरज जो है वो सबसे ज्यादा भारत के पास है। इक्वेटर में, ट्रॉपिक्स में वैसे भी बहुत गर्मी पड़ती है, अफ्रीका में कभी ठंड नहीं पड़ेगी क्योंकि वो एकदम ट्रॉपिक्स में आता है, ट्रॉपिक्स के बीचों बीच। भारत में भी जो पेनिनसुलर इंडिया है वो ट्रॉपिक्स में आता है, हिमा-, हिमालय है वो ऊपर आता है थोड़ा सा, सब ट्रॉपिक्स में आता है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, ये सब मैंने बताया, tropic of Cancer, tropic of Capricorn, नीचे बीच में इक्वेटर जीरो डिग्री, ठीक है, बहुत समझना जरूरी है। तो अब क्या है कि हवा जो है, हवा का एक पैटर्न है, वो इस तरीके से चलती है, ठीक है, ऐसे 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 हवा का पैटर्न है, ठीक है ना, कि अगर जैसे ठंडी है तो ऊपर जाएगी, फिर उसके बाद डिप्रेशन आएगा, तो हवा ऐसे है। लेकिन आप ये समझिए, क्योंकि पूरी दुनिया में अगर ये धरती है तो ऐसे चल रही है, और ये बहुत टाइम से बना हुआ एक सिस्टम बना हुआ है। लेकिन जब ये सिस्टम बिगड़ेगा, अगर मान लीजिए समुद्र ज्यादा गर्म होंगे तो हवा फिर वहां जाएगी, ठीक है ना, उन जगहों पे भी बारिश होगी जहां पे आज तक हमने कभी सोचा नहीं था। और यही एग्जैक्ट हमको देखने को मिल रहा है भारत में भी और पूरी दुनिया में। तो अरेबियन सी बेसिकली बहुत तेजी से गर्म हो रहा है, इसीलिए आप देखो तो अच्छे खासे तूफान आ रहे हैं। बे ऑफ बंगाल के साथ भी यही प्रॉब्लम है, उड़ीसा में तूफान आ रहा है, नए नए साइक्लोन्स आ रहे हैं जिसका हमको कभी पता नहीं है। तो 1.2 डिग्री सेल्सियस से 1.4 डिग्री सेल्सियस तक पिछले 40 सालों में ये गर्म हो चुका है ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। अभी मैंने आपको कोरल ब्लीचिंग का, कोरल ब्लीचिंग के बारे में मैंने लेक्चर लिया था, आप उसको देखिएगा कि आधे से ज्यादा हमारी कोरल ब्लीच हो चुकी है, जिसकी वजह से मरीन इकोसिस्टम पे खतरा है, और उसमें भी यही सेम चीज, अ, ग्लोबल वार्मिंग जिम्मेदार है। तो सरफेस वार्मिंग जो है, it has increase the evaporation rate, increasing water vapour in the atmosphere. Simple सी बात है कि इतना ज्यादा अगर कोई ओशन गर्म होगा तो मॉइस्चर ज्यादा होगा ना, भाप बन के। अब सिंपल सी बात है, अगर भाप ज्यादा बनेगा तो भाई सप्लाई है, बादलों के लिए सप्लाई, बादल खूब बनेंगे और खूब बारिश करेंगे। तो ये simultaneously warmer atmosphere again due to global warming can hold moisture. Simple सी बात है कि अगर गर्म होगा तो मॉइस्चर बहुत ज्यादा देर तक यूज कर सकते हो, और हल्का सा आप पुश दोगे तगड़ी बारिश जो है वो होने वाली है। तो इसीलिए रेनफॉल और साइक्लोन्स आपको वेस्टर्न इंडिया यानी कि Mumbai, गोवा, ये पूरा वेस्टर्न घाट्स जो कवर करता है यहां पे, और अरेबियन सी में यानी कि गल्फ कंट्रीज में भी आपको देखने को मिलेगी। इससे पहले 8 मार्च 2016 में इतनी जबरदस्त बारिश हुई थी, बट इस बार जितनी बारिश हुई है ना, डूब गया पूरा का पूरा Dubai जैसा शहर, इतना बड़ा, इतना शानदार शहर जिसको माना जा, माना जाता है। Dubai में लोग रहते हैं, Dubai दुनिया का मतलब सबसे डेवलप्ड सिटीज में माना जाता है। हमने अभी इस बार बैंगलोर में भी देखा डूब गया, दिल्ली डूब गया, गुड़गांव डूब गया जो IT city है। नेचर के सामने किसी की किसी की नहीं चलती है, समझ रहे हो? नेचर नेचर है। तो अरेबियन सी में जो शहर है, जैसे Mumbai, वहाँ पे भी एक्सट्रीम रेनफॉल और साइक्लोन्स हमको देखने को मिले थे। आज से 10 साल पहले याद करिए, 10 नहीं 12 से शायद 2010 की रेनफॉल थी ना वो, पूरा Mumbai डूब, थम गया था Mumbai, घरों में पानी आ गया था, है ना। तो वार्मिंग प्लैनेट जो है इट विल स्पेयर नन. तभी बोला जा रहा है कि अगर आप मैनिफेस्टो में देखिए क्या क्लाइमेट की बात हो रही है, क्या कोई ग्लोबल वार्मिंग की बात कर रहा है, तो fixing weather is a tricky slope. अब यहाँ पे क्लाउड सीडिंग की बात है, बट ये है ही नहीं है। वेदर मॉडिफिकेशन जो है वो पूरी तरीके से हो रहा है, जिसकी वजह से भयानक बारिश जो है वो हो रही है। ये तो अभी डेवलप हुई है, और आप ये समझिए कि इसको हमको बहुत ही सीरियसली लेने की, सीरियसली लेना पड़ेगा, क्योंकि भारत, जैसा कि हमने बताया कि जो पेनिनसुलर इंडिया है, भारत के बहुत सारे शहर कोस्टल में हैं, और सबसे बड़ी बात इसमें जो इंपॉर्टेंट शहर Mumbai, वो कहां पे है? वो एकदम कोस्ट पे है। और Mumbai अगर इकोनॉमी की बात करें तो भारत में नंबर वन पे है। भारत की फाइनेंशियल कैपिटल है Mumbai. भारत का बॉलीवुड से लेकर स्टॉक एक्सचेंज से लेकर भारत की बड़ी बड़ी कंपनीज से लेकर Mumbai. भारत के शहर देखिए, Mumbai कहां पे? कोस्ट पे। चेन्नई कहां पे? कोस्ट पे। बारिश हुई चेन्नई डूबा, बारिश हुई Mumbai डूबा। तो अगर ये शहरों पे नुकसान आएगा, क्योंकि आपके पास कोई अल्टरनेटिव ऑप्शन नहीं है, आपने अल्टरनेटिव ऑप्शन लेके नहीं चले। लखनऊ लखनऊ अब इस समय डेवलप हो रहे हैं काफी ज्यादा, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप रातों रात विजयवाड़ा को डेवलप कर दोगे या रातों रात आप कानपुर को डेवलप कर दोगे, ऐसा तो है नहीं। तो आपको अल्टरनेटिव ऑप्शन बनाने पड़ेंगे, आपको कुछ शहरों को देखना पड़ेगा। भोपाल हो गए, you know Hyderabad हो गए। अभी ये शहर उतना डेवलप नहीं है या उतनी अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे नहीं जितनी बैंगलोर में है, जितनी चेन्नई में है। बैंगलोर में अब वाटर क्राइसिस, कहीं बारिश हो रही तो कहीं वाटर क्राइसिस। बैंगलोर में नदियां सूख रही हैं, बैंगलोर में लेक्स सूख रहे हैं, गांव में ये आपको ज्यादा दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो भारत के चार पांच शहर, कोलकाता भी अगेन बे ऑफ बंगाल में आता है वो, तो वो भी कोस्ट, कोस्ट पे तो नहीं है, बट वो जिस जहां पे है वो, वो डेंजरस। आसाम का सबसे बड़ा शहर गुवाहाटी, पूरे नॉर्थ ईस्ट में सबसे इंपॉर्टेंट शहर गुवाहाटी, वो डूब जाता है। तो हमको समझना पड़ेगा कि ये जो शहर कोस्ट पे, स्पेशली अरेबियन सी में है ना, तो इट इज इंपॉर्टेंट. आप मतलब ये इनका अल्टरनेटिव बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो ये सब चलिए, ये तो मैंने, अ, ये चीजें जो आपको बताई दी हैं, तो इसको तो मैं नहीं, अ, रिपीट करूंगा, लेकिन ध्यान देने की हमको जरूरत है। ये लेक्चर था क्राइम अफेयर, जो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है। Thank you so much.